हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Welcome to my channel Shanti peace of mind. आज मैं Hanuman ji के बारे में आप बात करेंगे। आपको जैसे पता है, हनुमान उपासना से सारे बिगड़े कारज सिद्ध हो जाते हैं और Hanuman ji कलयुग में भी साक्षात भगवान हैं, माने जाते हैं। इसीलिए कहा जाता है कि उनकी पूजा, उपासना, मंत्र और पाठ करने से हमें बहुत बहुत फल मिलते हैं और हमारे सारे कष्ट दूर हो जाते हैं। और Hanuman ji को प्रसन्न करने का सबसे सरल उपाय Hanuman chalisa का पाठ माना जाता है। Hanuman chalisa का पाठ करने वाले भक्त को कोई बंधक नहीं बना सकता और उस पर जेल जाने की नौबत नहीं आती है। मान्यता है कि अगर गलत काम कर ले भक्त उनका और गलती हो जाए और जेल हो जाए, उस स्थिति में भी दोषी व्यक्ति अगर 108 बार एक बार एक सिटिंग में Hanuman chalisa का पाठ करे और उसे यह संकल्प अवश्य लेना पड़ेगा कि भविष्य में हे Hanuman ji, हे भगवान जी, मैं भविष्य में कभी बुरे काम नहीं करूँगा, और तो Hanuman ji की कृपा होने पर उसका संकट दूर हो जाता है, उस जेल से भी उसे मुक्ति मिल जाएगी। दोस्तों, सुबह सुबह स्नान करके पवित्र वस्त्र, बिल्कुल स्वच्छ वस्त्र पहन के एक ही जगह बैठ के भगवान जी को घी का दीपक जलाकर और Hanuman chalisa 108 बार लगातार अगर आप करते हैं तो आपको आपसे भारी से भारी संकट भी दूर हो जाएँगे। अगर आप जेल में हैं और उस वक्त भी करते हैं तो जेल से भी मुक्ति मिल जाएगी। दोस्तों, मेरे चैनल में Hanuman chalisa का वीडियो है और Hanuman chalisa अर्थों के साथ भी है। मैं इन दोनों वीडियोस का डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रही हूँ, इसे आप सुनिए। जैसे आजकल भाग दौड़ की ज़िंदगी है, आप इसे मेरे चैनल का Hanuman chalisa अर्थों के साथ वाला भी और बिना अर्थों का भी आप सुनिए। आप अपने कार्य में निकलिए, आपके कार्य सफल होंगे। हाँ दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए। मैं बहुत अच्छी अच्छी जानकारी आपके पास लेकर आती रहूँगी। आप स्वस्थ रहें, खुश रहें। जय श्री राम। ओम हनुमंताय नमः। ओम हनुमंताय नमः।